Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर की हमने शुरुआत की थी, one of the most important and interesting chapter, जिसका नाम है चैप्टर नंबर सिक्स Trigonometry। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आपको याद होगा कि लेक्चर नंबर जो टू था हमारा, इसके पहले का जस्ट हमारा जो लेक्चर था उसमें हमने आ, हमारा जो सबसे पहला प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट वन, उसकी शुरुआत की थी एंड बहुत ही मजेदार प्रैक्टिस सेट था। उसके टोटल चार एग्जाम्पल हमने किया था, क्योंकि बहुत बड़ा प्रैक्टिस सेट, और मैंने कल के दिन आपको बताया भी था, यानी लेक्चर नंबर टू में मैंने बोला था कि यार इसको हम क्या करेंगे, दो लेक्चर में कन्वर्ट कर देंगे। यानी कि एक लेक्चर मैंने लिया जिसमें आपको चार से पांच एग्जाम्पल, I guess चार एग्जाम्पल मैंने कराए थे, और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे फिफ्थ एग्जाम्पल से, जिसका नाम है practice set number five point one. Fifth example से स्टार्ट करूंगा और फिफ्थ के बाद फिर छठा जो एग्जाम्पल है, सिक्स्थ एग्जाम्पल, उसमें टोटल बारह क्वेश्चन है। तो बारह के बारह नहीं कराऊंगा, एटलीस्ट फोर फाइव कराऊंगा, बाकी के आप लोग को होमवर्क दूंगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, ऐसा आप बोलते होगे कि यार आखिर के क्वेश्चन हार्ड होते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता दोस्तों, बहुत ईजी होते हैं, ट्रस्ट मी। आप बस उसको ध्यान से देखो, फॉर्मूले अगर आपको पता है डेफिनेटली आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि पहला जो लेक्चर था, लेक्चर नंबर जो वन था, उसमें सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला जितने भी थे वही एक्सप्लेन किया है मैंने। तो आप ध्यान से देखोगे तो हर चीज क्लियर हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। तो बस बने रहो। सबसे पहले हेडिंग डालेंगे हम लोग, क्या प्रैक्टिस सेट क्या है हमारा सिक्स पॉइंट वन का, उसको हेडिंग डाल लेते हैं, ठीक है। वही कंटिन्यू करने वाले हम लोग। तो प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट वन ये सबसे पहला हम लोग सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट वन। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं इसकी, प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट वन की। तो कहां से शुरुआत करेंगे, कौन से एग्जांपल से हम लोग सबसे पहले आज के दिन जो पढ़ने वाले हैं वो है एग्जांपल नंबर फाइव। टेक्स्ट बुक आप जरूर से अपने पास रख लेना दोस्तों, अगर आपके पास है तो डेफिनेटली आपको बहुत ही आसानी हो जाएगी, क्योंकि क्वेश्चंस वहां से आपको देखने मिल जाएंगे, ठीक है। बट फिर भी हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस आपके लिए लिखा रहे हैं। That is, हम पे, हमें यहाँ पे पूछा है कि अगर tan theta का जो वैल्यू है, ठीक है ना, if tan theta is equal to, उन्होंने बोला है कि वन है, अगर tan theta का जो वैल्यू है वन है, तो हमें पूछा है find the value of, find the value of, आपको पूछा है कि आपको वैल्यू निकालना है किस चीज का, बहुत ही खतरनाक चीज है दिखने में, लेकिन है बहुत ईजी, टेंशन मत लेना, जो कि है sine theta plus cos theta, ऐसा कुछ लिखा हुआ है, sine theta plus cos theta divide by sec theta plus cosec theta, sec theta plus cosec theta, ये कुछ वैल्यू है, आपको निकाल के दिखाना है। तो देख के तो डर लग रहा है, ठीक है। जब मैं छोटा था आप लोग के एज का तो मुझे भी डर लगता था, क्योंकि दोस्तों मुझे कोई गाइड करने वाला नहीं था, लेकिन मैं हूं यहां पे आप लोग के लिए, हर एक चीज बताऊंगा कंसेप्चुअल नॉलेज से लेके इसका सॉल्यूशन तक। तो ध्यान से देखना, जो चीज दिया है उसके ऊपर फोकस करो, आंसर अपने आप निकल जाएगा। जो चीज दिया है, क्या दिया है, tan theta is equal to one. तो सबसे पहले लिख लो क्या दिया है हमें, tan theta जो है इज इक्वल टू वन हमें दिया हुआ है, ठीक है। यहां पे एक लाइन में खींच देता हूं, ठीक है, tan theta is equal to one दिया हुआ है, ठीक है।
ज्यादा दूर हो गया लाइन, थोड़ा सा नजदीक खींचता हूँ, यहाँ पे खींच लेता हूँ, ठीक है ना। Tan theta is equal to one दिया है। अब एक चीज आप देखोगे, ये वन किसका वैल्यू है, टेन थीटा ठीक है, लेकिन ये वन किसका वैल्यू है, तो आप याद करो कि यहाँ पे टेन है तो वहां पे भी टेन कैसे लाया जाए, कैसे लाओगे, तो एक चीज आपको पता है कि जो वन वैल्यू आता है वो टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू आता है। आपको अगर वो टेबल याद होगा जिसमें साइन थीटा, साइन थर्टी का वैल्यू, साइन सिक्सटी का, साइन फोर्टी फाइव, साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या था, मैंने आपको टेबल बनाया था, उसमें हर एक चीज बताया था। तो आपको एक चीज याद होगा कि ये टेन थीटा अगर मैं इसको ऐसे ही लिखूं सेम एज इट इज, ठीक है, ये जो टेन थीटा है इसको मैं अगर एज इट इज ऐसे ही लिखता हूं इज इक्वल टू, और ये वन के जगह पे मैं टेन फोर्टी फाइव लिख सकता हूं क्या, बिल्कुल लिख सकता हूं, क्योंकि टेन फोर्टी फाइव का ही तो वैल्यू वन होता है, तो वन के जगह पे मैं टेन फोर्टी फाइव भी लिख सकता हूं ना, सिंस करके लिख सकते हो ब्रैकेट में, since tan forty five is equal to one, tan forty five one है इसलिए हमने ये वैल्यू लिया, आपने सिंस करके लिख दिया, ठीक है, ये हो गया टेन फोर्टी फाइव डिग्री जो होता है वो वन होता है, ठीक है। अब tan theta is equal to tan forty five हो गया, तो ये टेन और ये टेन कैंसिल कर सकता हूं, देयरफॉर यहां से हम लोग को एक चीज क्या मिलेगा कि theta is equal to forty five degree, एक चीज मिल गया, theta is equal to forty five degree. क्यों निकाला theta is equal to forty five degree, क्योंकि देखो थीटा का वैल्यू यूज हो जाएगा वहां पे। कैसे, अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या क्या अवेलेबल है। यहाँ पे जो हमें निकालना है उसमें साइन थीटा है, कॉस थीटा है, सेक थीटा है, कोसेक थीटा, यानी चार चीज का वैल्यू हमें पता होना चाहिए थीटा के हिसाब से। तो सबसे पहले क्या है, साइन थीटा है, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा, साइन थीटा का मतलब हो जाएगा साइन थीटा का वैल्यू क्या है फोर्टी फाइव, तो साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू पता है क्या कितना है, वन बाय रूट टू, पता होना चाहिए ये आपको, याद होना चाहिए, मैंने आपको बताया था। तो साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन बाय रूट टू है, यानी वो साइन थीटा के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाय रूट टू लिख सकते हैं। वैसे कॉस थीटा है वहां पे, आप देखो यहाँ पे कॉस थीटा है, इसका मतलब कॉस थीटा का भी वैल्यू मिल सकता है यहाँ से। कॉस थीटा का मतलब क्या हो जाएगा, कॉस फोर्टी फाइव, और कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू भी क्या होता है, वन बाय रूट टू ही है, बताया था मैंने, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे जो है नीचे सेक थीटा है, तो सेक थीटा का वैल्यू निकाल सकता हूं मैं बिल्कुल। जब आपको कॉस थीटा पता है तो सेक मतलब उस कॉस का उल्टा होता है ना, कॉस का उल्टा सेक होता है, तो ये वन बाय रूट टू का उल्टा कितना हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा, तो सेक थीटा का वैल्यू भी रूट टू मिल गया। और एक और चीज है यहाँ पे कॉसेक, और कॉसेक किसका उल्टा है, साइन का उल्टा होता है, ठीक है ना। कॉसेक थीटा जो होता है वो साइन का उल्टा होता है, और साइन का वैल्यू कितना है, वन बाय रूट टू, यानी इसका भी वैल्यू कितना हो जाएगा रूट टू, यानी कि चारों का वैल्यू आपको मिल गया। साइन थीटा का वैल्यू है one by root two, cos theta का वैल्यू है one by root two, sec theta का रूट टू और कॉसेक का भी रूट टू। अब ये सभी वैल्यू उसमें डाल सकता हूं मैं, बिल्कुल डाल सकते हो। कैसे, क्या है यहाँ पे, sine theta plus cos theta, ठीक है, ये सॉल्यूशन है, ये यहां तक क्वेश्चन है, कंफ्यूज मत होना, ये क्वेश्चन था, यहां से क्वेश्चन था, यहां पे सॉल्यूशन है अपना। साइन थीटा, इसके बाद यहां से कंटिन्यू करना, ठीक है ना, ये कंटिन्यू करना यहां से, sine theta by cos theta upon sec theta plus cosec theta, ये हमारा क्वेश्चन है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है, ये हमारा क्या है, क्वेश्चन है, is equal to sine theta का वैल्यू कितना है वन बाय रूट टू, यानी कि ऊपर कितना आ जाएगा one by root two plus cos theta का वैल्यू कितना है, अगेन कॉस थीटा का वैल्यू भी वन बाय रूट टू है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग क्या लिखेंगे वन बाय रूट टू, ठीक है। तो one by root two plus one by root two यहाँ पे हो गया। फिर सेक थीटा का वैल्यू क्या है, यहाँ पे देखो सेक थीटा का वैल्यू अभी अभी आपने निकाला, सेक थीटा का वैल्यू जो है वो रूट टू है, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे रूट टू, फिर प्लस कॉसेक थीटा का वैल्यू जो है वो भी क्या है रूट टू है, यानी कि one by root two plus one by root two क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा root two plus root two. अब इसको सॉल्व कर लो तो आपका आंसर आ जाएगा। ऊपर देखो नीचे डिनोमिनेटर सेम है रूट टू और रूट टू, तो कभी भी नीचे अगर डिनोमिनेटर सेम होता है तो ऊपर के दोनों डायरेक्ट प्लस हो जाते हैं, तो ऊपर क्या हो जाएगा टू अपॉन कितना हो जाएगा root two, two upon root two हो गया, और इसके नीचे अपॉन, ठीक है ना, अपॉन भी है ना इसके नीचे, ये तो ऊपर वाला पार्ट, अब इसे पूरा बड़ा वाला लाइन, फिर उसके नीचे root two plus root two कितना होता है, टू रूट टू होता है। अब इसको सॉल्व कर लो दोस्तों, तो ये two by root two multiply by two root two, correct है, one upon two root two, ये रूट टू रूट टू जो है ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, one by two root two हो जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों क्या बोल रहा हूं मैं, ये टू बाय रूट टू को मैंने इधर लिखा और ये root two root two by one है ना, तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा one by two root two, तो यहाँ पे ये टू और ये टू कैंसिल हो गया और ये रूट टू रूट टू मिला के कितना हो जाएंगे, टू बन जाएंगे, यानी कि वन बाय टू आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का हमारा जो आंसर आ रहा है, यानी the value of sine theta plus cos theta upon sec theta plus cosec theta का जो वैल्यू आ रहा है वो कितना आ रहा है, वन बाय टू आ रहा है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया। देखो बहुत सिंपल है यार, इससे सिंपल कुछ हो नहीं सकता। तो ये था हमारा पांचवा एग्जाम्पल जिसमें हम लोग को सिर्फ वैल्यू निकालना था इस चीज का, जो कि हमने निकाल लिया, कितना आया, वन बाय टू आया। ठीक है, तो अब इसको फटाफट से रफ करते हैं दोस्तों एंड चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, जिसमें हम लोग को प्रूव दैट करना है। और उस सिक्स्थ क्वेश्चन के अंदर दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे हुए, यानी बारह क्वेश्चंस पूछे हैं। तो दोस्तों बारह के बारह नहीं कराऊंगा, सिर्फ चार या पांच ही कराऊंगा, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि कोई भी पर्टिकुलर प्रूफ दैट अगर आता है, क्योंकि लोग डरते प्रूफ दैट से सबसे ज्यादा है। सॉल्व वाला आया तो सॉल्व करने में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रूफ करने आया तो उनकी हालत खराब हो जाती है, क्योंकि लोग को लगता है कि हम प्रूफ कभी कर ही नहीं पाएंगे। लेकिन ट्रस्ट मी, प्रूफ दैट जितना सिंपल होता है उससे सिंपल कुछ नहीं हो सकता। बस आप देख तो देखे तो जाओ, देखते जाओ, हम लोग जो कराएंगे अभी देखते जाओ यार, इतना ईजी लगेगा मैं क्या बताऊं आपको। ठीक है, तो अभी चलते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर सिक्स में, और क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको सीधा सीधा क्वेश्चन बोला है प्रूफ दैट. आपको क्या करना है, प्रूफ दैट करना है। तो टोटल बारह एग्जाम्पल है इसके अंदर, प्रूफ दैट के अंदर छठवें क्वेश्चन के अंदर बारह एग्जाम्पल है, सब नहीं कराऊंगा, सिर्फ चार या पांच ही कराऊंगा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि थोड़ा आप लोग भी मेहनत करो दोस्तों। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला एग्जाम्पल प्रूफ दैट, क्या क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे, प्रूफ दैट में बोला है पहले में साइन स्क्वायर थीटा जो है upon cos theta plus cos theta is equal to, यहां पे उन्होंने बोला है सेक थीटा। ठीक है ना, यहां पे एक चीज उन्होंने बोला है sine square theta upon cos theta plus cos theta is equal to sec theta, इसको प्रूफ करके दिखाना है, यानी कि ये इतना पार्ट जो है इज इक्वल टू इतना पार्ट दिखाना है। तो यहां पे आप क्या करो, कभी भी आपको एक चीज ध्यान में रखना है कि जब भी प्रूफ दैट का एग्जाम्पल अगर आपको आता है कि जब भी आपको प्रूफ दैट कहीं पे ये चीज दिख रहा है अगर, तो एक चीज ध्यान में रखना, एक चीज इज इक्वल टू एक चीज पूछा है तो हमेशा ना एलएचएस को लेना, लेफ्ट हैंड साइड। तो आप देखो आपके लिए लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगा, ये आपके लिए लेफ्ट हैंड साइड है, ये आपके लिए राइट हैंड साइड है। तो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, एलएचएस। तो एलएचएस लिखो, एलएचएस क्या दिया हुआ है यहाँ पे, sine square theta upon cos theta दिया हुआ है प्लस कॉस थीटा दिया हुआ है, यह आपका एलएचएस है। अब इसको सॉल्व कर दो, आपका आंसर अपने आप निकल जाएगा। कैसे देखो, ये एलएचएस है, अब देखो ये sine square theta upon cos theta है प्लस कॉस थीटा, तो ये कॉस थीटा जो है इसके साथ जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, इस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे कि ऊपर जो है sine square theta as it is रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस है आगे, तो ये कॉस थीटा और ये कॉस थीटा क्या बन जाएंगे, कॉस स्क्वायर थीटा बन जाएंगे, क्योंकि ये इधर जाके इसके साथ मल्टीप्लाई कर रहा है। तो ये sine square theta plus cos square theta बन गया और नीचे ये अकेला बेचारा कॉस थीटा बचा हुआ रहेगा। अब एक चीज आपको ध्यान में होगा कि ये जो साइन स्क्वायर थीटा है और ये जो कॉस स्क्वायर थीटा, ये दोनों प्लस जब हो जाते हैं तो इसका वैल्यू वन आता है, because we know that sine square theta plus cos square theta is equal to one. और ये सब फॉर्मुलेज मैंने फर्स्ट लेक्चर में कराया हुआ है, अगर आपको ध्यान में होगा तो आप डेफिनेटली उसको कर पाओगे। तो ऊपर के दोनों चीज क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो वैल्यू हमारा बन जाएगा वन, यानी कि is equal to one upon cos theta. क्या बन जाएगा, वन अपॉन कॉस थीटा। और सभी को पता है कि वन अपॉन कॉस थीटा का मतलब होता है सेक थीटा। तो फाइनली यहां पे सेक थीटा आ गया, यानी कि आपने जो एलएचएस लिया था, आपने जो ये एलएचएस लिया था वो किसके बराबर आ रहा है, ये क्या है, सेक थीटा के बराबर आ रहा है, यानी कि वो क्या है, राइट हैंड साइड है, यानी LHS is equal to RHS. Sec theta ला दिया ना आपने, देखो सेक थीटा आ गया, यानी कि इसको सॉल्व किया और आपका आंसर ये आया, यानी कि दोनों इक्वल है, तो LHS is equal to RHS लिख दो, लास्ट में लिख दो यार फेवरेट डायलॉग, मेरा तो फेवरेट है, हेंस प्रूव्ड। आपने इस चीज को क्या कर दिया, प्रूफ करके दिखा दिया, बस आपको यही चीज करना था। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा, ठीक है। थक गए, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, ये हमारा स्पीड ही है दोस्तों, क्योंकि जब हम फॉर्म में होते हैं तो हम पूरी स्पीड से पढ़ाते हैं और आपको ऐसा लग रहा होगा कि आपने स्पीड बढ़ाया, लेकिन, लेकिन trust me, this is my speed, this is my natural speed. और ज्यादा से ज्यादा मैं कोशिश करता हूँ फास्ट पढ़ाने की, ताकि आप जल्द से जल्द पढ़ाई करके या जल्द से जल्द अच्छे मार्क्स निकाल के आगे निकल जाओ। क्लियर है? उम्मीद करता हूं आपको ये चीज अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं अगले प्रूफ that के ऊपर। तो ये प्रूफ that का पहला एग्जांपल था, बहुत ही आसानी से चुटकी बजाते ही within within one minute solve करोगे। और देखो कितना इजी है, लोग बोलते हैं हार्ड है, इजी लग रहा है, कुछ नहीं। क्या चाहिए था, क्या चाहिए था आपको? फॉर्मूला। फॉर्मूला यहां पे याद है तो आपको पता चल जाएगा कि ये एक फॉर्मूला है। वन अपॉन कॉस क्या होता है, सेक होता है, पता चल गया। तो अगर आपको पता है तो डेफिनेटली आप सॉल्व कर पाओगे, कोई भी परेशानी बिल्कुल नहीं होगी, ठीक है। तो चलते हैं अगले की तरफ, यानी कि question number two, sixth example, sorry sixth question का अगला एग्जाम्पल, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अगला एग्जाम्पल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोला, यानी एग्जाम्पल नंबर टू क्या पूछा हुआ है प्रूफ that में। बहुत सिंपल है देखो दोस्तों, ये सब चीज जो है लोगों को हार्ड बताने के लिए होती है, लेकिन है इजी है, इतना मेरे को ट्रस्ट कर लो, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे कि कॉस स्क्वायर थीटा है, ठीक है ना, कॉस स्क्वायर थीटा है और उन्होंने ब्रैकेट में देखे रखा है one plus tan square theta और इज इक्वल टू वन आपको प्रूफ करके दिखाना है, मतलब इसका वैल्यू वन है। कैसे करोगे यार प्रूफ, कैसे करोगे? तो जैसे मैंने बोला आपको क्या लेना है, सबसे पहले उसका लेफ्ट हैंड साइड लेना है। तो लेफ्ट हैंड साइड ले लो, क्या है लेफ्ट हैंड साइड, इतना पार्ट जो है वो लेफ्ट में है, तो लेफ्ट पार्ट वाला साइड ले लो, कॉस स्क्वायर थीटा ब्रैकेट में one plus tan square theta, ये आपने ले लिया लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड ले लिया। अब इसको सॉल्व कर दो और क्या लाना पड़ेगा आपको, सॉल्व करके वन लाना पड़ेगा, तभी तो आंसर आएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड ले लिया। अब आपका cos square theta one plus tan square theta है, तो आपको एक चीज पता है कि कॉस स्क्वायर थीटा तो चलो लिख दिया, लेकिन ये one plus tan square theta आपको याद होगा, इसका मतलब होता है दोस्तों सेक स्क्वायर थीटा। याद है फॉर्मूला, हमारा एक फॉर्मूला था one plus tan square theta is equal to sec square theta, ठीक है ना। आपको चाहिए तो आप ये ऐसा सेंस करके लिख सकते हो कि वन प्लस टेन स्क्वायर जो थीटा होता है वो सेक्स स्क्वायर थीटा होता है, ये एक फॉर्मूला है, आप ऐसा लिख सकते हो चाहिए तो, और लिखना जरूरी है दोस्तों। मैं यहाँ पे भले कुछ कुछ चीजें नहीं लिखा रहा हूँ, ठीक है ना, सिंस करके ये आप लिखते जाओ कि क्यों आया, ये जो मैंने सेक्स स्क्वायर थीटा लिया वो क्यों लिया, ऐसा सिंस का सिंबल है, ठीक है ना, उल्टा ट्रायंगल, ठीक है। जैसे देयरफॉर आप लिखते हो तो ऊपर एक डॉट नीचे दो डॉट लिखते हो, ठीक है ना, देयरफॉर के लिए ऐसा लिखते हो तो वैसे उल्टा देयरफॉर लिखोगे, इसका मतलब सिंस होता है। तो आपने सिंस बता दिया कि आपने ये फॉर्मूला के हेल्प से यहाँ पे सेक्स स्क्वायर थीटा लिखा। अब एक चीज समझ में आ गया आपको। अब एक पता है आपको कि ये कॉस स्क्वायर थीटा का मतलब क्या होता है, one upon sec square theta. Cos का मतलब क्या होता है, वन अपॉन सेक होता है, तो कॉस स्क्वायर का मतलब हो जाएगा one upon sec square theta, और मल्टीप्लाई बाय इधर क्या है, सेक्स स्क्वायर थीटा है, one upon sec square theta multiply by sec square theta cancel हो जाएंगे तो क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ वन। यानी कि इन शॉर्ट क्या लिख सकते हो फिर से आप कि एलएचएस जो है is equal to RHS है, लिख दिया ये चीज। और लास्ट में फेवरेट डायलॉग हैंस प्रूव्ड, आपने ये चीज प्रूव करके दिखा दिया। तो दोस्तों यार देखो यार, इससे सिंपल कुछ नहीं हो सकता कि आ, लोग तो बोलेंगे आपको लोगों का काम है कहना, कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना, ये तो फेवरेट बहुत फेमस डायलॉग भी है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ तो इतना देख के आपको समझ में आ गया होगा कि यार प्रूफ that जो होता है ना बहुत सिंपल होता है। जस्ट आपको क्या पता होना चाहिए, स्टेप्स पता होना चाहिए, स्टेप्स भी नहीं पता होना चाहिए एक्चुअली, आपको करते जाओ अपने आप आंसर निकलेगा। बस आपको फॉर्मूले बाय हार्ट होना चाहिए और फॉर्मूले कब सही जगह पे इस्तेमाल करना है वो थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। और वो कैसे आएगा, प्रैक्टिस से, थोड़ा वीडियो देखो, अच्छे से प्रैक्टिस करो, डेफिनेटली आ जाएगा और आप आराम से इस चीज़ को कर पाएंगे। चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और थोड़ा दिखने में भी टफ दिख रहा है, दिखने में हार्ड दिखते हैं ऐसे एग्जाम्पल कराऊंगा अभी थर्ड एग्जाम्पल, लेकिन डरना मत, हम हैं यहाँ पे, ठीक है। Third example, example number three for proof that, देखते हैं कौन सा लेवल का पूछा है, ठीक है। और बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, जितने भी हार्ड हो हम लोग करा लेंगे, कोई दिक्कत कोई भी परेशानी नहीं होगी, ठीक है। बस देखते जाओ ध्यान लगा के, ओके। चलो हम्म थर्ड वन, थर्ड एग्जांपल है। क्वेश्चन क्या पूछा है, सबसे पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। यहाँ पे देखो एक बड़ा सा अंडर रूट दिया हुआ है, स्क्वायर रूट दिया है और इसमें बोला है वन माइनस साइन थीटा। क्या बोला है अंदर में, वन माइनस साइन थीटा, और नीचे उन्होंने दिया हुआ है वन प्लस साइन थीटा। क्या दिया है, वन माइनस साइन थीटा और नीचे दिया है वन प्लस साइन थीटा, और इसको आपको प्रूव करना है is equal to sec theta, sec theta minus tan theta. देखो यार इतना बड़ा एग्जाम्पल दे दिया, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करोगे, यानी कि ये आपका एलएचएस हो गया, ये आपका राइट हैंड साइड हो गया, तो आपको ये इज इक्वल टू ये प्रूफ करके दिखाना है। तो सबसे पहले रूल के अकॉर्डिंग क्या करोगे, जो मैंने बताया कि लेफ्ट हैंड साइड ले लो। क्या लोगे लेफ्ट हैंड साइड में, ये लेफ्ट हैंड साइड में तो यही ले लो, क्या है ये one minus sine theta upon one plus sine theta, ये आपने ले लिया। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपको ये करना है, ठीक है। यहां से यहां तक क्वेश्चन है, ठीक है, यहां तक क्वेश्चन है हमारा। देखो कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ सॉल्यूशन यहाँ से शुरू हो रहा है, कंफ्यूज हो जाओगे ना, इसके लिए मैंने लाइन खींच दिया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जरूरत नहीं है। अब देखो ध्यान से, एक चीज आपको समझने वाली बात यह है कि कभी भी अगर ऐसा क्वेश्चन कोई पूछता है आपको, ये अंडर रूट में या फिर अपॉन में कुछ भी चीज दिख रहा है, वन अपॉन हो या फिर ऐसे अपॉन में एक के नीचे एक हो, कभी भी अपॉन में ऐसा कुछ दिखता है तो आपको करना होता है रैशनलाइजिंग। आपको क्या करना होता है, रैशनलाइजिंग। देखो ये चीज आपने शायद पढ़ा है बहुत पहले ही, नाइन्थ में भी पढ़ा होगा। तो रैशनलाइजिंग, ठीक है। अब रैशनलाइजिंग का मतलब क्या होता है, जो नीचे होता है उसको हम लोग कंसिडर करेंगे। तो मैं बोल रहा हूं यहाँ पे रैशनलाइजिंग डिनोमिनेटर, तो अगर मैं डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करूंगा इसका मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा कि ये जो डिनोमिनेटर होगा उसका उल्टा ले लो और मल्टीप्लाई करो ऊपर नीचे, यानी कि वन प्लस साइन थीटा का उल्टा क्या हो जाएगा, वन माइनस साइन थीटा, यानी कि ऊपर one minus sine theta multiply किया, सेम उसी प्रकार आपने नीचे भी वन माइनस साइन थीटा को मल्टीप्लाई किया। इसी चीज को बोलते हैं रैशनलाइज करना। तो एक चीज हमेशा याद रखना, ये मैं आपको बता रहा हूँ, कभी भी ऐसा अंडर रूट में ऊपर नीचे दिखा या फिर अंडर रूट नहीं है सिंपली ऊपर नीचे है या फिर वन अपॉन ऊपर नीचे, तो कहीं पे भी ऊपर नीचे अगर आपको दिख रहा है लेफ्ट हैंड साइड में एलएचएस में, तो आपको उसको करना पड़ेगा रैशनलाइज, यानी डिनोमिनेटर को लो, अगर प्लस है तो माइनस कर दो, माइनस है तो प्लस कर दो और ऊपर नीचे सेम सेम मल्टीप्लाई कर दो। तो उससे होगा क्या, उससे ये होगा, देखो नेक्स्ट स्टेप, उससे ये होगा one minus sine theta multiply by one minus sine theta कितना हो जाएगा, देखो ध्यान से, वन माइनस साइन थीटा जो होगा वो वन माइनस साइन थीटा से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट में ही चल रहा है, तो वन माइनस साइन थीटा का ये हो जाएगा होल स्क्वायर, ये पूरे का स्क्वायर हो गया। जैसे जैसे होता है अगर ये ए माइनस बी होता, ए माइनस बी होता तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाता, वैसे ये वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर हो गया। नीचे क्या है, one plus sine theta one minus sine theta, तो आपको एक फॉर्मूला याद आ रहा होगा, a plus b a minus b, तो a plus b a minus b क्या होता है, a square minus b square, यानी one square one square minus b square, यानी one square minus sine square theta. अब ये वन स्क्वायर लिखने की जरूरत नहीं, तो सिंपली वन लिख दो इसको, वन स्क्वायर का मतलब वन ही होता है, तो जरूरत नहीं है, तो हम लोग सिंपली इसको क्या लिख सकते हैं, one minus sine square theta. इसको सॉल्व करके इतना वैल्यू आया, इसको सॉल्व करके इतना वैल्यू आया। अब ये चीज आपको समझ में आ रहा है। अब एक चीज आप ध्यान दोगे, अगर नोटिस करोगे यहाँ पे, एक चीज आपको इतना सिंपली समझ में आएगा कि ये जो one minus sine square theta होता है, ये क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है। यानी कि सिंपली इसके बाद का स्टेप यहाँ पे मैं लिख के दिखा रहा हूँ, इसके बाद का स्टेप देखो ध्यान से, यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है ना, इसके बाद का यहाँ पे स्टेप लिख रहा हूँ कि one minus sine square theta, इसको मैं ऐसे ही लिखूंगा, वन माइनस साइन थीटा का ये पूरे का स्क्वायर, इसको मैं ऐसे ही लिखता हूँ, और नीचे लेकिन ये one minus sine square theta हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि हमें एक फॉर्मूला पता है, क्या था, sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये फॉर्मूला था ना हमारा। देखो यहाँ पे लिखता हूँ, sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये हमारा फॉर्मूला था। तो हमें अगर कॉस का वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, ये साइन थीटा को उधर भेज देंगे, तो यानी कि cos square theta is equal to one minus sine square theta हो जाएगा, यानी कि ये one minus sine square theta के जगह पे हम लोग कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। तो हमने वही किया कि ये one minus sine square theta के जगह पे हमने कॉस स्क्वायर थीटा लिखा। अब देखो ये मेरा दिमाग कैसे चला, क्योंकि मेरे को प्रैक्टिस है, तो वही मैं बोल रहा हूँ दोस्तों कि हमें फॉर्मूला, मुझे फॉर्मूला याद है ना, क्योंकि मैंने इतना प्रैक्टिस किया है। प्रैक्टिस मतलब आपके ऐसा मैं सॉल्व तो नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी जैसे कि आपको पता है, लाइक मेरे को एक्सपीरियंस है वो चीज़ का, तो इसीलिए मेरे को फटक से याद आता है, तो आपको भी आ जाएगा। जस्ट आपको दो से तीन बार उसको क्या करना है, लिख के प्रैक्टिस करना है दोस्तों, क्योंकि देखो मैथ्स जो होता है लोग सिर्फ देख के वीडियो देख के चले जाते हैं, लेकिन दोस्तों वीडियो देखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं मानता हूं, लेकिन वीडियो देखने के बाद आपको प्रैक्टिस करना भी उतना इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपको कुछ याद ही नहीं रहेगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमने क्या किया है, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आया कि ये फॉर्मूले के हेल्प से हमने यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा कैसे लिखा। अब आगे सॉल्व कर लो, ये देखो one minus sine sine theta का ये होल स्क्वायर है, तो ये पूरा स्क्वायर और ये स्क्वायर रूट कैंसिल हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। तो अगर हमने इसका स्क्वायर रूट हटा दिया तो ये सिंपली बन जाएगा क्या, वन माइनस साइन थीटा बन जाएगा, और नीचे कॉस स्क्वायर का सिंपली क्या बन जाएगा, कॉस बन जाएगा। हमने क्या किया, यहाँ पे स्क्वायर रूट जो है वो हटा दिया, ठीक है। हमने क्या किया, सिंपली उसका स्क्वायर रूट जो था उसको हटा दिया। अब आप एक चीज क्या कर सकते हो ध्यान से अगर आप देखोगे, कि one minus sine theta upon cos theta है, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ वन अपॉन कॉस थीटा, मैंने अलग अलग कर दिया, देखो वन अपॉन कॉस थीटा को अलग कर दिया, बीच में माइनस है, और ये sine theta by cos theta को अलग कर दिया, ठीक है। अब ये वन अपॉन कॉस थीटा का मतलब क्या होता है, फॉर्मूला सेक थीटा होता है, वन अपॉन कॉस का मतलब सेक थीटा होता है, minus sine sine theta upon cos theta का मतलब क्या होता है, टेन थीटा। तो आप देखो यार किसके साथ आ गया, sec theta minus tan theta आपके राइट हैंड साइड की तरह आ गया। देयरफॉर आप बोल सकते हो कि जो लेफ्ट हैंड साइड था वो राइट हैंड साइड के बराबर आ रहा है। बॉक्स बना दो और लास्ट में लिख दो हेंस प्रूव्ड। आपने क्या कर दिया, इस चीज को प्रूफ करके दिखा दिया कि यार देखो हमारे पास भी औकात है, हमारे पास भी दिमाग है कि हम इस चीज को प्रूफ करके दिखा सकते हैं, और हमने प्रूफ करके दिखा दिया कि left hand side is equal to R H S, hence prove. ऐसा लिख के दिखाने का यार एग्जामिनर को, यार देख मैंने प्रूफ करके दिखा दिया, ठीक है, मार्क्स दे दो अभी मेरे को, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज आपको समझ में आ गया है दोस्तों, ठीक है। इसी प्रकार के एग्जाम्पल्स और भी है बहुत सारे, ठीक है। चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ, ठीक है। फोर्थ एग्जाम्पल क्या है, फोर्थ एग्जाम्पल देख लेते हैं फटाफट से, ठीक है। इसको रफ करता हूँ, चौथे एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। देखो ऐसे ही है प्रूफ that दोस्तों, ऐसे ही आते हैं, कुछ थोड़े से बड़े होंगे, कुछ थोड़े से छोटे होंगे, लेकिन है सब इजी ही, कोई भी इसमें परेशानी नहीं और ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इसमें, आपको बस फॉर्मूलाज को ध्यान में रखना है। जहां पे भी फॉर्मूला बनेगा फॉर्मूला बना दो, जहां पे भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो वहां पे फॉर्मूला यूज कर लो, अपने आप जो है वो left hand side is equal to R H S जो है निकल जाता है, क्योंकि अगर आपको प्रूफ करने बोला है तो left hand side R H S equal होना ही होना है, इसमें कोई रोक ही नहीं सकता उसको, ठीक है ना। चलते हैं अगले एग्जाम्पल की तरफ, चौथा एग्जाम्पल, ठीक है। फोर्थ एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या दिया है फोर्थ एग्जाम्पल, चलो ठीक है। एक क्वेश्चन दिया यहाँ पे, sec theta, sec theta minus cos theta, sec theta minus cos theta उन्होंने देके रखा है यहाँ पे, ठीक है। और साथ ही में एक और ब्रैकेट में दिया हुआ है कॉट थीटा, ठीक है ना, कॉट थीटा और प्लस टेन थीटा। देखो यार थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, ठीक है। इसके लिए मैं हर एक एग्जांपल करा रहा हूं यहाँ पे, sec theta minus cos theta, फिर ब्रैकेट में cot theta plus tan theta is equal to आपको प्रूफ करके दिखाना है tan theta multiply by sec theta, tan theta multiply by sec theta, ये आपको प्रूफ करके दिखाना है। तो चलो यार कैसे प्रूफ करोगे, सबसे पहले अपना नियम क्या है, अपना नियम है कि आपको सिर्फ लेना है एलएचएस को। तो एलएचएस क्या है, एलएचएस ले लो, क्या है ये, ये दोनों यानी ये और ये एलएचएस है ना, तो दोनों को ले लो। सेक थीटा, देखो ध्यान से, sec theta minus cos theta और साथ में cot theta plus tan theta, ये आपका क्या है एलएचएस से ले लिया आपने, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व कैसे करना है आपको देखो ध्यान से, ठीक है ना। यहाँ पे मैं एक थोड़ा सा ब्रैकेट यूज कर लेता हूँ, यानी लाइन खींच देता हूँ ताकि ये स्पेस भी हम लोग ले लेंगे। अब देखो यहाँ पे sec theta minus cos theta है, सेक का मतलब आपको पता है क्या होता है, सेक का मतलब देखो, सेक का मतलब होता है, बहुत सिंपल सी बात है कि आपको पता है कि सेक जो है वो वन अपॉन कॉस होता है, तो वन अपॉन कॉस लिख दिया सेक के जगह पे, बीच में माइनस है तो माइनस लिख दिया, कॉस जो है उसको ऐसे ही रखेंगे हम लोग कॉस थीटा, ये हो गया पहला चीज। अब ये वाले ब्रैकेट को देखो सॉल्व करो, कॉट का मतलब क्या होता है, cos theta by sine theta, क्योंकि टेन का मतलब होता है साइन बाय कॉस, ठीक है ना। देखो प्लस है, ये टेन का मतलब क्या होता है, sine theta by cos theta होता है ना, टेन का मतलब क्या होता है, sine theta by cos theta, तो कॉट उसका उल्टा होता है, तो ये cos theta by sine theta हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर देना है इसके अंदर। देखो ध्यान से देखो, इजी है, थोड़ा सा क्रिटिकल लग रहा होगा आपको लेकिन इजी है। देखो ध्यान से, ये कॉस थीटा मल्टीप्लाई हो जाएगा ये कॉस थीटा से, यानी कि हो जाएगा one minus cos square theta और नीचे हो जाएगा कॉस थीटा।
ये हो गया ब्रैकेट में। फिर ये वाले ब्रैकेट में देखो, ये कॉस ये कॉस मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो क्या हो जाएंगे, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस ये साइन ये साइन मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो क्या बन जाएंगे, साइन स्क्वायर थीटा, करेक्ट है। और नीचे आ जाएगा आपका साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक है, साइन थीटा कॉस थीटा। ये आ गया समझ में दोस्तों, बहुत सिंपल जा रहे हैं हम लोग, बहुत सिंपल जा रहे हैं, इससे सिंपल मुझे नहीं लगता कुछ होगा। इसको ब्रैकेट को क्लोज कर दो, देखो ठीक है। आप थोड़ा सा ध्यान दो, यहाँ पे मार्कर चेंज कर लेता हूँ शायद, ठीक है ना, ब्लू ब्लू बहुत ब्लू देख लिया आपने, थोड़ा ब्लैक भी देख लेते हैं, ठीक है। अब आप एक चीज देखोगे कि ये वन माइनस कॉस स्क्वायर जो थीटा है, इसके जगह पे हम लोग लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा, क्योंकि हमें पता है कि साइन और कॉस को प्लस करके वन आता है, तो वन माइनस साइन करूंगा या फिर वन माइनस कॉस करूंगा तो वो आ जाएगा, ठीक है। तो वन माइनस कॉस का मतलब हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, यानी कि इसका वैल्यू आया साइन स्क्वायर थीटा, इसका जो वैल्यू है one minus cos square theta का, ये साइन स्क्वायर थीटा आया, नीचे है खुद क्या है कॉस थीटा है, नीचे कॉस थीटा है तो लिख दो कॉस थीटा। फिर देखो अब इसके बीच में कुछ नहीं है, यानी कि मल्टीप्लाई है ना, एक ब्रैकेट और दूसरे बीच ब्रैकेट के बीच में मल्टीप्लाई होगा ना, कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई है। अब देखो ये cos square theta plus sine square theta तो डायरेक्टली वन हो जाएगा, हम लोग को पता है, यानी कि मल्टीप्लाई बाय ऊपर वन और नीचे साइन थीटा कॉस थीटा, लिख दो नीचे sine theta multiply by cos theta. अब देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे ये एक साइन थीटा है, यहाँ पे ये साइन स्क्वायर थीटा यानी दो है, तो ये एक पूरा साइन थीटा और इसका स्क्वायर कैंसिल आउट कर सकते हैं, यानी कि ऊपर क्या बचा, सिर्फ यहाँ पे साइन बचा एकलौता और नीचे कॉस थीटा बचा, मल्टीप्लाई बाय वन ऊपर बचा और नीचे क्या बचा, कॉस थीटा बचा, ठीक है। अब साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन होता है, तो टेन थीटा मल्टीप्लाई बाय यानी डॉट, मल्टीप्लाई का मतलब डॉट भी ले सकते हो, और वन अपॉन कॉस का मतलब होता है सेक, तो वन अपॉन कॉस थीटा मतलब सेक थीटा हो गया, तो इज इक्वल टू आ गया tan theta sec theta, tan theta sec theta, यही प्रूफ करना था, यानी कि आप फाइनली लिख सकते हो कि एल एच एस जो है इज इक्वल टू क्या आ रहा है, आर एच एस आ रहा है। और लास्ट में एक फेवरेट डायलॉग कि हेंस आपने इसको क्या कर दिया, प्रूफ कर दिया, हेंस प्रूफ करके दिखा दिया। देखो यार कितना सिंपल है, कितना सिंपल है, आप ही बताओ दोस्तों। बस आपको क्या करना है यहाँ पे, सिंपल सा थोड़ा बहुत फेर बदल करना है, फॉर्मूले डाल देने हैं और निकाल देना है, left hand equal to right hand side, खत्म हो गया, हेंस प्रूफ करके दिखा देना है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव, यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स ही चल रहा है प्रूफ दैट का, लेकिन अभी इसका चौथा एग्जाम्पल तक पहुंचे। वैसे बारह एग्जाम्पल है, अगेन याद दिला रहा हूं आपको, ऐसे बारह एग्जाम्पल है, लेकिन ट्रस्ट में यार बारह नहीं कराऊंगा, इतनी हिम्मत मेरे में भी नहीं है, ठीक है, आप लोगों को होमवर्क के तौर पर दूंगा। तो चौथा एग्जाम्पल ये है, ठीक है, पांचवा कराऊंगा, कोशिश करता हूं एक और कराने की, उसके बाद हम लोग आज के लेक्चर को स्टॉप कर देंगे एंड बाकी जितने भी बच जाएंगे वो सभी के सभी मैं आपको क्या कर दूंगा, होमवर्क में दे दूंगा, क्योंकि यार इतना करा दिया आप तो इतने आप टैलेंटेड हो जाओगे कि यार खुद से सॉल्व करके देख सकोगे, क्योंकि यार बोर्ड भी है, थोड़ा प्रैक्टिस भी कर लो यार, आपके लिए भी बेनिफिट है, ठीक है, जरूर से आप कोशिश करना, ठीक है ना। तो हेडिंग डाल लेते हैं वापस से, क्या चल रहा है हमारा पांचवा एग्जाम्पल, ठीक है ना, पांचवा फिफ्थ वन ऐसा लिखते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स का पांचवा एग्जांपल आप देखते हैं, एग्जांपल पूछा क्या है, तो क्वेश्चन इस प्रकार है, cot theta plus tan theta पूछा हुआ है, cot theta plus tan theta यहां पे दिया हुआ है, cot theta plus tan theta is equal to आपको प्रूफ करके दिखाना है cosec theta multiply by sec theta, ठीक है, cosec theta multiply by sec theta, ये प्रूफ करके दिखाना है। चलो ठीक है, सबसे पहले क्या ले लेंगे हम लोग, लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे, ले लिया left hand side is equal to क्या है left hand side, cot theta plus tan theta ले लो, Cot theta plus tan theta ले लिया, ठीक है। यहाँ पे एक लाइन खींच देते हैं। अब ये cot theta plus tan theta को हम लोग क्या सॉल्व कर सकते हैं, एक चीज पता है, कॉट का मतलब अभी अभी आपने देखा और टेन का मतलब तो आपको पता ही है साइन अपॉन कॉस, टेन का मतलब साइन अपॉन कॉस होता है, कॉट का उसका उल्टा होता है यानी कॉस अपॉन साइन होता है। तो कॉट के जगह पे लेता हूं मैं cos theta divide by sine theta. देखो ये बहुत सिंपल है, ट्रिग्नोमेट्री में साइन कॉस ही पूरा भरा है, तो आपका दिमाग नहीं खराब होना चाहिए। देखो बहुत लोग मुझे क्या बोलते हैं पता है, आ, मैं कुछ तो दो मिनट लूंगा, बहुत लोग मुझे बोलते हैं अरे यार सर क्या ये खतरनाक चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री यार, इसमें पूरा sine theta cos theta tan theta sec theta cosec theta ये भरा हुआ है। अरे यार यही तो है, पढ़ना तो पड़ेगा ना बेटा, यार सिलेबस ही ऐसा है आपका, जो लाइक रूल ही ऐसा बना है ट्रिग्नोमेट्री, तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा। तो आपके दिमाग में जब ट्रिग्नोमेट्री आप जब सॉल्व करोगे तो कॉस थीटा साइन थीटा के अलावा और कुछ चलना नहीं चाहिए, तो वही है ये। कॉट थीटा का मतलब होता है cos theta upon sine theta, बीच में प्लस है डाल दिया, टेन थीटा का मतलब होता है sine theta upon cos theta. अब क्या करोगे, अब क्या करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो कॉस मल्टीप्लाई बाय कॉस ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, बीच में प्लस है, साइन मल्टीप्लाई बाय साइन हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, और नीचे क्या हो जाएंगे, ये साइन और ये कॉस आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, यानी sine theta multiply by cos theta. अब सिंपली आप क्या कर सकते हो, ये cos square theta plus sine square theta क्या होता है दोस्तों, वन होता है, वन होता है, लिख दिया वन, ऊपर का वैल्यू वन आ गया, और नीचे again sine theta cos theta, इसको कुछ भी नहीं हम लोग कर सकते, ये ऐसे ही रहेगा। अब एक चीज कर सकते हैं कि वन अपॉन साइन थीटा है और ये कॉस थीटा भी है, तो इसको सेपरेट कर दो ना, सेपरेट कर दो, तो मैंने लिख दिया वन अपॉन साइन थीटा अलग multiply by one upon cos theta अलग, ठीक है ना, वन अपॉन साइन थीटा अलग, वन अपॉन कॉस थीटा अलग, ठीक है। अब ये देखो वन अपॉन साइन थीटा का मतलब पता है, साइन किसका उल्टा है, कॉसेक का, तो वन अपॉन साइन का मतलब क्या हो जाता है, कॉसेक होता है, तो कॉसेक थीटा हो गया, multiply by one upon cos, cos किसका उल्टा है, सेक का, तो ये वन अपॉन कॉस का मतलब हो जाएगा सेक थीटा, और यही तो आपको प्रूफ करके दिखाना था। आ गया ना, देखो cosec theta multiply by sec theta, cosec theta multiply by sec theta, यानी कि फाइनली आप लिख सकते हो कि left hand side is equal to right hand side, and जो कि इक्वल करके आप लिख दो और लास्ट में लिख दो हेंस प्रूफ। यही चीज तो आपको प्रूफ करके दिखाना था, और कितनी आसानी से विद इन अ मिनट, एक मिनट के अंदर ये दो मार्क्स तीन मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछता है प्रूफ करने के लिए, तो आप इसको प्रूफ करके दिखा सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी क्वेश्चन आपको बहुत ही आसानी से क्लियर हो गया होगा। तो फटाफट से नोट डाउन कर लो, क्योंकि अब मैं कराने वाला हूं एक और एग्जाम्पल, जो कि है एग्जाम्पल नंबर सिक्स, जो कि यार आखिरी एग्जाम्पल है, थक भी गया हूं काफी ज्यादा, तो छठा एग्जाम्पल आखिरी एग्जाम्पल करा रहा हूं, ठीक है। और उसके बाद जितने भी बच गए सेवन से लेकर ट्वेल्व तक, ये आप लोग के लिए छोड़ रहा हूं। देखो ऐसे ही टाइप के हैं, तो आप कोशिश करोगे तो आपको आ जाएगा करना, ठीक है। एंड फिर भी कुछ परेशानी रहेगी तो आप कमेंट कर सकते हो, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम मेरे पर्सनल अकाउंट पे या फिर JR Tutorials के ऑफिशियल अकाउंट पे डायरेक्ट जाके डीएम कर सकते हो, हम जरूर से आपको हेल्प करेंगे वहां पे, ठीक है। इसको मिटा देते हैं, ठीक है, चलो। एंड आखिरी एग्जाम्पल फॉर टुडे, ठीक है, आखिरी एग्जाम्पल फॉर टुडे, क्योंकि इसका आ, मतलब ये जो पर्टिकुलर प्रैक्टिस सेट है फिर यहाँ पे मैं समाप्त कर दूंगा, ठीक है। डाल देते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन का छठा एग्जाम्पल, सिक्स्थ क्वेश्चन का छठा एग्जाम्पल देख लेते हैं क्या दिया है, बहुत मजेदार है, ध्यान से देखना, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन ये है, one upon sec theta, one upon sec theta minus tan theta. देखो अभी अपॉन वाला आ गया, याद आ रहा है मैंने एक अपॉन वाला कराया था अंडर रूट में one minus sine theta one plus sine theta, वैसे ही है ना ये वन अपॉन मतलब अपॉन में ही है, तो मैंने एक ट्रिक बताया था आपको कैसे करना है, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। पहले क्वेश्चन लिखने दो मुझे, sec theta plus tan theta, ये आपको प्रूफ करके दिखाना है। चलो कर लेंगे यार, कोई परेशानी नहीं है, आखिरी एग्जांपल है, अच्छे से कर लेते हैं। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लिख लो। क्या है लेफ्ट हैंड साइड आपका, ये वाला लेफ्ट हैंड साइड है ना, इतना इक्वल के पहले वाला लेफ्ट हैंड साइड होता है, तो one upon sec theta minus tan theta, ये आपका क्या है, ये आपका क्या है दोस्तों, ये आपका है लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, ये आपका क्या है लेफ्ट हैंड साइड लिख लिया। अब एक चीज ध्यान दो, एक चीज ध्यान दो, मैंने आपको बताया था कि कभी भी अगर अपॉन में आता है तो आपको करना होता है रैशनलाइज, तो आप क्या करोगे, रैशनलाइज करोगे, तो one upon sec theta minus tan theta जो है इसको आप रैशनलाइज करोगे तो आपको क्या लेना है, डिनोमिनेटर लेना है, ये डिनोमिनेटर है इसका उल्टा, यानी sec theta minus tan theta का क्या हो जाएगा, sec theta plus tan theta ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, सेम नीचे sec theta plus tan theta नीचे मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आपने क्या कर दिया, रैशनलाइज किया, आप ऐसा लिख सकते हो रैशनलाइज द डिनोमिनेटर, आपने डिनोमिनेटर को क्या कर दिया, रैशनलाइज कर दिया, आपने ये चीज लिख दिया। तो रैशनलाइज करने के बाद जो मल्टीप्लाई करके वैल्यू मिलेगा वो लिख दो, one multiply by this is same that is sec theta, क्या मिलेगा, sec theta plus tan theta मिला आपको, और नीचे क्या मिला, sec theta minus tan theta multiply by sec theta plus tan theta, यानी a minus b a plus b, तो क्या हो जाएगा a square minus b square, यानी कि क्या हो जाएगा sec square theta minus tan square theta, ठीक है ना, sec square theta minus tan square theta हो जाएगा, ठीक है। अब एक चीज ध्यान में देखो, आपको याद होगा कि ये sec theta plus tan theta कोई फॉर्मूला ही नहीं है, तो इसको आप सेम लिख दो एज it is, क्या लिखोगे, sec theta plus tan theta, इसको आप कुछ नहीं कर सकते हो, तो sec theta plus tan theta लिख दिया। और एक चीज आपको याद आ रहा होगा, एक फॉर्मूला है हमारा कि one plus tan square theta is equal to sec square theta, ये हमारा फॉर्मूला है ना, ये हमारा क्या है, ये हमारा फॉर्मूला है। तो एक चीज मैं क्या कर सकता हूं, अगर ये टेन स्क्वायर थीटा को सेक के पास भेज दिया तो इधर वन हो जाएगा अकेला, one is equal to sec square theta minus tan square theta हो जाएगा, यानी कि अगर सेक स्क्वायर थीटा को टेन स्क्वायर थीटा से माइनस कर दूंगा तो इसका वैल्यू वन आएगा, तो ये जो है इसका वैल्यू वन होता है, यानी कि ये sec square theta minus tan square theta की जगह पे मैं वन वैल्यू लिख सकता हूं अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला, लिख सकता हूं ना, बिल्कुल लिख सकता हूं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, ध्यान देना, ठीक है, समझ में आया फॉर्मूला का कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग। देखो एक ही फॉर्मूला है, अलग अलग तरीके से यूज हो रहा है। तो सेक्स स्क्वायर थीटा अगर टेन स्क्वायर थीटा से अगर माइनस होता है, इसका मतलब इस चीज का वैल्यू क्या है, इस चीज का value according to the formula है वन, तो ये sec theta plus tan theta upon one क्या हो जाएगा, सेम ही हो जाएगा, तो sec theta plus tan theta हो गया, क्योंकि अपॉन वन का कोई भी वैल्यू नहीं होता है, और ये होता है आपका फाइनल आंसर। देखो यही तो निकालना था, sec theta plus tan theta आ गया, लिख दो फेवरेट वाला dialogue, left hand side is equal to right hand side, ये लिख दिया आपने, बॉक्स बना दो, और लास्ट में एक फेवरेट चीज यानी हेंस प्रूव्ड, यानी आपको जो क्वेश्चन पूछा गया था प्रूफ करने, ये आपने प्रूफ करके दिखा दिया। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। ये था हमारा छठा एग्जाम्पल। वैसे ही और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स है इस क्वेश्चन के अंदर, प्रूफ दैट के अंदर, सातवें से लेके बारहवां, तो ये मैं नहीं कराने वाला, ये आप लोग के लिए मैं छोड़ रहा हूं ताकि आप लोग भी कुछ प्रैक्टिस करो, अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाओ, तो जरूर से करो। तो आज के लिए इतना ही, और इसी के साथ जो हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 6.1 है दोस्तों, ये करता हूं मैं यहाँ पे डिक्लेयर कि ये चीज हो चुका है हमारा समाप्त। ठीक है दोस्तों, तो जल्द लेकर आऊंगा अगला लेक्चर, लेक्चर नंबर 4, जिसमें हम लोग आगे के जो टॉपिक्स है ट्रिग्नोमेट्रिक के नेक्स्ट टॉपिक्स जो होंगे वो हम आपके लिए कराएंगे, और उसके आगे के जो प्रैक्टिस सेट है वो भी हम लोग कराएंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कॉमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा।
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे ना आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.